नमस्कार आप देख रहे हैं WWE News Hindi YouTube चैनल तो गाइस WWE का अगला पेपर व्यू क्राउन जोल्स है जो कि अब कुछ ही घंटो बाद होने वाला है जहांपर हमें कई शांदार चीजें देखने को मिलेगी जो कि इस क्राउन जोल्स को और भी शांदार बनाईगी इस वीडियो में हम चार इसी चीज़ों को लेकर बात करने वाले हैं जो हमें इस बार के क्राउन जोल्स के दोरान देखने को मिल सकती हैं तो वीडियो की काफ़ इंट्रेस्टिंग इसे एंड तक जरूर देखिएगा तो Crown Jewels में सबसे पहली चीज जो देखने को मिल सकती है वह यह है कि Paul Hammond यहाँ पर मदद करे Roman Ranch की Brock Lesnar को हराने के लिए इस वक्त Paul Hammond के सामने सबसे बड़ा चैलेंज इसी बात का है कि वह खुद को Roman Ranch के सामने loyal कैसे prove कर सकते हैं और इसके लिए Paul Hammond कुछ भी करने को तयार है क्योंकि Paul Hammond भी जानते हैं कि Brock Lesnar WWE में part-timer है और वे यहाँ पर थोड़े समय के लिए हैं लेकिन tribal chief हम ऐसे WWE में मौजूद रहते हैं इसलिए उनका फाइदा Roman Ranch के साथ ही रहना ज्यादा फाइदे मन्द होगा ऐसे में Crown Jewels के दोरान मैं इवेंट में होने वाले Roman Ranch वर्सेज Brock Lesnar के Universal Championship मेच के दोरान Paul Hammond रोमन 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 इस मेच को जीत सकते हैं और इस तरह से Paul Hammond अपनी loyalty भी प्रूव कर सकते हैं दूसरी चीज जो देखने को मिल सकती है वह है कि Goldberg यहाँ पर अनौश करते हैं कि वे Royal Rumble 2022 में आने वाले हैं Goldberg पिछले कुछ टाइम से WWE को काफी वक्त दे रहे हैं ऐसे में कयास लगए जा रहे हैं कि Goldberg यहाँ पर Royal Rumble 2022 के लिए अपनी वाप्सी का एलान पहले से ही करते हैं तीसरी चीज जो यहाँ पर देखने को मिल सकती है वह है कि Becky Lynch और Charlotte Flair अपने title एक्सचेंज कर ले क्योंकि Becky Lynch श्मेकडाउन विमस चेंपियन है और वहीं Charlotte Flair रो विमस चेंपियन है लेकिन अब Becky Lynch Monday Night Raw में आ चुकी है और Charlotte Flair श्मेकडाउन में ऐसे में इस बात के चांज काफी जादा है कि यह दोनों Crown Jewels के दोरान title एक्सचेंज करती हुई नजर आ सकती है यहाँ पर Raw Women's Championship Becky Lynch ले सकती है और SmackDown Women's Championship Charlotte Flair और Final चीज जो यहाँ पर देखने को मिल सकती है वह है AJ Styles अपने ही partner Omos के उपर हमला कर दे पिछले काफी टाइम से यह दोनों एक ही शाथ एक ही टीम के तोर पर काम कर रहे हैं एशे में WWE यहाँ पर Omos को फेस्टर न दिलवा सकती है जिसके जलते हमें यहाँ यहाँ पर AJ Styles Omos पर अटेक करते हुए नजर आ सकते हैं तो गैस आपके क्या है ख्याल कमेंट करके जरूर बताएगा अगर वीडियो पशंद आई हो तो इसे कर दीजेगे लाइक और शेर जल्द ही मिलेंगे अगली वीडियो में धन्यवाद